Hello friends, welcome to our channel ShivaOnlineClasses. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारत के राष्ट्रीय उद्यान के बारे में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे पार्ट टू के बारे में। पार्ट वन जो दोस्तों है वो मैं अपलोड कर चुका हूं, तो अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो आप उस वीडियो को भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से जाके देख सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उस वीडियो का लिंक दे दूंगा जिसको आप जाकर देख सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को भी सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही दोस्तों बेल आइकन को भी प्रेस कर लें जिससे आने वाली हर इम्पोर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो फर्स्ट है दोस्तों हमारा सबसे पहला नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान। तो ये जो नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान है इसकी दोस्तों स्थापना हुई थी, मतलब इसको राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था उन्नीस सौ बयासी में। ये दोस्तों चमोली में स्थित है और चमोली पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट में है। पिथौरागढ़ दोस्तों उत्तराखंड में लोकेटेड है। तो ये चमोली में स्थित है और इसकी जो डिस्ट्रिक्ट है मतलब किस जिले में है, तो ये पिथौरागढ़ में है और पिथौरागढ़ दोस्तों उत्तराखंड में है। तो यहाँ पर मैंने दोस्तों इस राष्ट्रीय उद्यान से संबंधित कुछ डिटेल्स दी हुई हैं जिनका आपके लिए पता होना बहुत ज़रूरी है। तो मैं आपके लिए ये डिटेल जो है ठीक से समझाने की कोशिश करता हूँ। नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान अर्थात नंदा देवी राष्ट्रीय अभ्यारण्य एक विश्व धरोहर का नाम है। यह भारत के उत्तराखंड में नंदा देवी पर्वत के आसपास का इलाका है जिसे नंदा देवी राष्ट्रीय अभ्यारण्य के नाम से भी जाना जाता है। नंदा देवी राष्ट्रीय अभ्यारण्य लगभग 630.33 वर्ग किलोमीटर तक फैला हुआ है। यह उत्तर भारत का विशालतम अभ्यारण्य है जिसे सन उन्नीस सौ बयासी में राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था तथा फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान सहित सन उन्नीस सौ अट्ठासी में विश्व संगठन यूनेस्को द्वारा इसे विश्व धरोहर के रूप में घोषित किया जा चुका है। तो दोस्तों ये जो नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान है इसको राष्ट्रीय उद्यान उन्नीस सौ बयासी में घोषित किया गया था और उन्नीस सौ अट्ठासी में इसे यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर के रूप में घोषित किया जा चुका है। तो बहुत ही इम्पोर्टेंट है दोस्तों, नंदा देवी के बारे में काफ़ी ज़्यादा एग्जाम्स में क्वेश्चंस पूछे जाते रहते हैं। तो नेक्स्ट आता है हमारा गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान। गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों उन्नीस सौ नवासी में स्थापित किया गया था और इसका जो स्थान है ये गंगोत्री उत्तराखंड में स्थित है।
गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान भारत के उत्तराखंड राज्य में उत्तरकाशी जिले में भागीरथी नदी के ऊपर जलग्रहण क्षेत्र में स्थित है। तो दोस्तों ये उत्तराखंड में स्थित है और ये भागीरथी नदी के ऊपरी जलग्रहण क्षेत्र में स्थित है। इस राष्ट्रीय उद्यान का क्षेत्रफल पंद्रह सौ तिरपन वर्ग किलोमीटर है। गंगा नदी का उद्गम स्थान गौमुख भी इसी उद्यान के अंदर से ही स्थित है। नेक्स्ट ले लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है हमारा माउंट आबू वन्यजीव अभ्यारण्य। तो माउंट आबू वन्यजीव अभ्यारण्य के दोस्तों जो इसको राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था वो 1960 में किया गया था और ये माउंट आबू राजस्थान में स्थित है। माउंट आबू वन्यजीव अभ्यारण्य माउंट आबू का एक प्रसिद्ध पर्यटक स्थल है। यहाँ मुख्य रूप से तेंदुए, स्लोथ बियर, वाइल्ड बोर, सांभर, चिंकारा और लंगूर पाए जाते हैं। दो सौ अट्ठासी वर्ग किलोमीटर में फैले इस अभ्यारण्य की स्थापना 1960 में की गई थी। यहाँ पक्षियों की लगभग 250 और पौधों की 110 से ज़्यादा प्रजातियाँ देखी जा सकती हैं। नेक्स्ट लेने के नेक्स्ट की तरफ चलने से पहले दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर दें। तो नेक्स्ट आता है दोस्तों हमारा महात्मा गांधी समुद्री राष्ट्रीय उद्यान। महात्मा गांधी समुद्री राष्ट्रीय उद्यान। तो दोस्तों जैसे कि इसके नाम से ही पता चलता है कि समुद्री राष्ट्रीय उद्यान है, तो इसकी जो स्थापना हुई थी वो 1983 में हुई थी, उन्नीस सौ तिरासी में हुई थी। और दोस्तों ये अंडमान द्वीप समूह में स्थित है। अंडमान द्वीप समूह अंडमान और निकोबार में स्थित है। महात्मा गांधी समुद्री राष्ट्रीय उद्यान भारत के अंडमान द्वीप समूह द्वीप समूह का एक राष्ट्रीय उद्यान है। यह पोर्ट ब्लेयर से 29 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इस उद्यान का दायरा दो सौ इक्यासी पॉइंट पाँच वर्ग किमी का है। तो इसका जो क्षेत्रफल है दोस्तों वो दो सौ इक्यासी पॉइंट पाँच वर्ग किमी का है। नेक्स्ट की तरफ चलने से पहले दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि इस वीडियो की pdf फाइल भी आप डाउनलोड कर लें। अगर आप इसकी pdf फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से जाकर आप इस वीडियो की pdf फाइल के लिए डाउनलोड कर सकते हैं। तो नेक्स्ट आता है दोस्तों हमारा इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उद्यान। तो इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना हुई थी दोस्तों उन्नीस सौ नवासी में, 1989 में, और यह अन्नामलाई तमिलनाडु में स्थित है। इंदिरा गांधी वन्यजीव अभ्यारण्य और इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उद्यान एक संरक्षित क्षेत्र है जिसका नाम प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के नाम पर रखा गया था। तो दोस्तों आप सभी के लिए ये भी पता होना चाहिए कि ये जो इंदिरा गांधी थी वो भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री थी।
नेक्स्ट आता है दोस्तों हमारा बनेरघाटा राष्ट्रीय उद्यान। तो बनेरघाटा राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौहत्तर में और ये दोस्तों बेंगलोर में स्थित है। बेंगलोर कहाँ पर है दोस्तों? कर्नाटक में। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूँ कि बेंगलोर जो है वो कर्नाटक की राजधानी भी है। तो बन्नेरघाटा राष्ट्रीय उद्यान उन्नीस सौ चौहत्तर में स्थापित हुआ था, बेंगलोर में स्थित है और बेंगलोर कर्नाटक की राजधानी है। बेंगलोर स्थित बन्नेरघाटा राष्ट्रीय उद्यान जंगली बिल्लियों, भारतीय तेंदुओं, बाघ, चीतों और हाथियों को देखा जा सकता है। इस पार्क में एक सांप और मगरमच्छ का भी फॉर्म है। तो इस उद्यान में दोस्तों जो बेंगलोर में स्थित है बन्नेरघाटा राष्ट्रीय उद्यान, इसमें जंगली बिल्ली, भारतीय तेंदुआ, बाघ, चीता और हाथियों को देखा जा सकता है। इस पार्क में एक सांप और मगरमच्छ का फॉर्म भी है। और दोस्तों एक खास बात यह भी है कि देश की पहली तितली पार्क बन्नेरघाटा बायोलॉजिकल पार्क में स्थापित किया गया था। तो नेक्स्ट की तरफ चलने से पहले दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आपने अभी तक अगर हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आपसे किसी भी इम्पोर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना हो। तो नेक्स्ट की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट आता है हमारा साइलेंट वैली राष्ट्रीय उद्यान। तो साइलेंट वैली राष्ट्रीय उद्यान की जो स्थापना हुई थी वो उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी और ये पलक्कड़ केरल में स्थित है। साइलेंट वैली राष्ट्रीय उद्यान भारत के केरल राज्य के पलक्कड़ जिले में स्थित एक राष्ट्रीय उद्यान है जो नीलगिरी पर्वत में है। नेक्स्ट आता है दोस्तों हमारा मानस राष्ट्रीय उद्यान। तो मानस मानस राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ नब्बे में और ये बारपेटा रोड असम में स्थित है। मानस राष्ट्रीय उद्यान या मानस वन्यजीव अभ्यारण्य असम में स्थित एक राष्ट्रीय उद्यान है। यह अभ्यारण्य यूनेस्को द्वारा घोषित एक प्राकृतिक विश्व धरोहर स्थल है। तो इसके लिए भी दोस्तों यूनेस्को ने विश्व विश्व धरोहर स्थल घोषित किया हुआ है। नेक्स्ट आता है दोस्तों हमारा ओरांग राष्ट्रीय उद्यान। तो ओरांग राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ निन्यानवे में और ये दारांग सोसितपुर असम में स्थित है। ओरांग राष्ट्रीय उद्यान भारत के असम राज्य के दारांग और सोसितपुर जिलों में एक राष्ट्रीय उद्यान है जो ब्रह्मपुत्र नदी के उत्तर में पड़ता है। यहाँ उन्नीस सौ पिचासी में इसको अभ्यारण्य घोषित किया गया था और तेरह अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे में इसे राष्ट्रीय उद्यान बना दिया गया था। तो ये दोस्तों ओरांग राष्ट्रीय उद्यान जो है वो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे में इसे राष्ट्रीय उद्यान बना दिया गया था।
नेक्स्ट आता है दोस्तों हमारा हेमिस राष्ट्रीय उद्यान। तो हेमिस राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना हुई थी दोस्तों 1981 में, और ये है कहाँ पर? हमारा जो भारत का एक नया जम्मू कश्मीर राज्य से अलग होकर एक केंद्र शासित प्रदेश जो बना है लेह, ये लेह में है। तो ये लेह लद्दाख में दोस्तों स्थित है और हेमिस राष्ट्रीय उद्यान या हेमिस हाई एल्टीट्यूड राष्ट्रीय उद्यान भारत के पूर्वी लद्दाख क्षेत्र में काफ़ी ऊंचाई में स्थित एक राष्ट्रीय उद्यान है। यह भारत में हिमालय के उत्तर में एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। ये राष्ट्रीय उद्यान की सेकंड वीडियो थी। तो इस इन दोनों वीडियो में मैंने पार्ट वन और पार्ट, पार्ट सेकंड में 20 राष्ट्रीय उद्यान कवर किए हैं जो कि आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। वैसे दोस्तों भारत में 104 राष्ट्रीय उद्यान हैं, लेकिन सबके बारे में आपको जानने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको गारंटी देता हूं कि आपके एग्जाम में अगर कोई प्रश्न आएगा तो इन्हीं 20 राष्ट्रीय उद्यान में से आएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आई होगी, और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार।